तो बच्चों, अब समय है कहानी का और आज की हमारी कहानी है सबसे पहला घर, जिसे लिखा है नबानिता देशमुख ने, जिसके चित्र बनाए हैं फिदी पुलू ने और जिसका अनुवाद किया है राजेश खर ने और जिसको प्रकाशित किया है प्रथम बुक्स ने। सबसे पहला घर पूर्व में एक दूर देश में बहुत समय पहले दो मित्रों ने बनाया। उनका नाम था किंद्रू लालिम और ललिदाम। उन दिनों लोग गुफाओं में रहते थे और उन्हें घर बनाने के बारे में जानकारी नहीं थी। एक दिन किंद्रू लालिम ने अपने दोस्त से कहा, ओ लल्ली, मैं इन अंधेरी गुफाओं में रहकर तंग आ गया हूँ। क्यों ना हम जंगल में एक घर बना लें? बहुत ही अच्छा विचार है कुंदरू, ललिदाम चिल्लाया। चलो अपने दूसरे मित्रों, पक्षियों, जानवरों और सांपों से चलकर पूछें कि घर कैसे बनाया जाए। ललिदाम और किंद्रू लालिम गुफा से निकलकर घने जंगल की ओर चल पड़े। सबसे पहले उनको एक हाथी मिला, जो एक पेड़ के नीचे खड़े खड़े अपने बड़े बड़े कान हिला रहा था। ओ विशाल मित्र, क्या तुम हमें घर बनाना सिखा सकते हो? उन्होंने पूछा। हाथी ने ज़ोर से चिंघाड़ते हुए कहा, मेरी टांगों जैसे मज़बूत लकड़ी के लट्ठे बनाओ। दोनों मित्रों ने एक पेड़ काटकर उसकी लकड़ी से मोटे मोटे खंभे बना लिए। तभी वहाँ से रेंगता हुआ सांप निकला। मेरी तरह के पतले और लंबे लंबे डंडे ढूंढ लाओ, सांप बोला। किंद्रू लालिम और ललिदाम गए और पास के झुरमुट से बाँस काट कर ले आए। बांसों को पीठ पर लादे हुए जब वे लौट रहे थे, उन्हें एक मिथुन की कराहती हुई आवाज़ सुनाई दी। मिथुन उस प्रदेश में रहने वाला गाय जैसा एक प्राणी है। वह एक मरे हुए मिथुन की देह के पास खड़े होकर चिल्ला रहा था। तो वो एक मरे हुए मिथुन के शरीर के पास खड़े होकर चिल्ला रहा था। क्या तुम हमें घर बनाना सिखाओगे? ललिदाम ने उससे पूछा। मैं बहुत दुखी हूँ और ज़्यादा बात नहीं करना चाहती, उस मिथुन ने दुखी आवाज़ में कहा। पर मैं तुम्हारी मदद करूँगी। देखो, एक बाघ ने मेरे पति को मार खाया। तुम लोग उनकी मज़बूत हड्डियों जैसे जोड़ लगाकर छत का चौखट बना लो। मिथुन ने अपने मरे हुए साथी के शरीर की ओर इशारा करते हुए कहा। ललिदाम और किंद्रू लालिम ने मिथुन का धन्यवाद किया और बाँस जोड़ जोड़ कर छत की कड़ियाँ बनाने लगे, पर वे जल्दी ही थक गए। उन्होंने बाँस नीचे रखे और पास की नदी से पानी पीने चले गए।
अचानक एक सुंदर सी मछली तैरती हुई आई और उनसे बोली, मैंने दूर से देखा कि तुम लोग घर बना रहे हो। मेरी पीठ की चमकदार पपड़ियों को देखो। ढेर सारे पत्ते इकट्ठे करके उनको एक के ऊपर एक इन पपड़ियों की तरह बिछा लो। तुम्हारा घर वर्षा और धूप से बचा रहेगा, मछली ने कहा और वह तैर कर चली गई। किंद्रू लालिम और लली दाम को अब बहुत सलाह मिल चुकी थी। उन्होंने कड़ी मेहनत से घर बनाकर पूरा किया। जब घर बनकर पूरा हुआ, दोनों मित्रों ने जंगल के प्राणियों को उसे देखने के लिए बुलाया। तुम दोनों ने कितना अच्छा घर बनाया है, सभी प्राणियों ने कहा। अब तुम लोग इसमें आराम से रह सकते हो। यह केवल हमारा घर नहीं है, तुम सबका भी है और क्योंकि तुमने इसे बनाने में हमारी मदद की है, किंद्रू लालिम और ललीदाम खुशी से बोले। जब किंद्रू लालिम और ललीदाम ने अपने नए घर में प्रवेश किया, आसमान में सूरज तेजी से चमक रहा था। हल्की सी बयार बह रही थी और पेड़ों के पत्ते हिल रहे थे और इस प्रकार पूर्व के उस सुदूर भाग में पहला घर बना जिसे आज अरुणाचल प्रदेश के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों, कैसी लगी आपको सबसे पहले घर की कहानी?